So hi guys, what's up and welcome back to आपका अपना YouTube channel vedantu neet made ejee। और चैनल का नाम ही है vedantu neet made ejee। तो आप लोगों की नीट को और नीट की प्रिपरेशन को आसान बनाने के लिए यार भाई लोग कुछ तो बात करनी पड़ेगी। तो देखो आज का वीडियो ना एक नॉर्मल मोटिवेशनल वीडियो या स्ट्रेटेजी वीडियो तो थोड़ा अलग बनाया है। स्ट्रेटेजी वीडियो में तो मैं आपको बता दूंगा कि यार ऐसे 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 स्ट्रेटेजी बनाओ तो आपका ये ये हो जाएगा, इतने महीने में ये पढ़ लो, वो भी बात करेंगे। अगर आप लोगों को ऐसे वीडियोस चाहिए, जैसे कि आपको पता है मेरे कुछ स्टूडेंट्स हैं, उन लोगों को एक वीडियो ने बहुत मदद करी थी लास्ट ईयर मंथली टारगेट्स ने। तो क्या आप लोगों को भी केमिस्ट्री के, बायो के, फिजिक्स के मंथली टारगेट्स चाहिए? क्योंकि अगर आज आप ये वीडियो देख रहे हो तो नवंबर स्टार्ट होने वाला है ऑलमोस्ट। सो नवंबर, दिसंबर, जनवरी, फरवरी, मार्च, अप्रैल, आपके पास में टोटल छह महीने लगभग लगभग बचे हैं। और उसके अलावा मई में तो हम लोगों की नीट आने ही वाली है। तो कुल मिलाकर मेरे हिसाब से आज से हमारे पास में लगभग छह महीने के आसपास है प्रिपरेशन करने के लिए। Guys six month is a huge number, एक बहुत बड़ा नंबर होता है, लगभग एक सौ अस्सी दिन होते हैं और हम लोग एक सौ अस्सी दिन में नीट को बहुत आराम से फोड़ सकते हैं। तो अगर आप लोगों को नवंबर से लेकर अप्रैल तक के मंथली टारगेट्स चाहिए कि सर आप हमें टारगेट दो, इस महीने में ये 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 चैप्टर कंप्लीट होने चाहिए, हम उस मंथ में वो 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 चैप्टर कंप्लीट करेंगे, तो कमेंट सेक्शन में लिखकर जरूर बताना। मैं आपके कमेंट सेक्शन में आपके कमेंट्स का इंतजार करूंगा। तो खैर आज का जो वीडियो है ये आम वीडियो से अलग क्यों है, क्योंकि इस वीडियो में मैं आप लोगों के साथ में ऐसे टॉपिक पर बात करने वाला हूं जो मोस्टली NEET एस्पायरेंट कर जाते हैं नोइंगली अननोइंगली। उन्हें पता होता है, उन्हें नहीं पता होता, लेकिन वो अनजाने में जानबूझ के ये आठ ऐसी मिस्टेक्स कर देते हैं जिससे कि उनका नीट का रिजल्ट रुक जाता है, उनके नीट का सिलेक्शन रुक जाता है। तो हम लोगों को आज के वीडियो में इन आठ मिस्टेक्स के बारे में बात करनी है, इन आठ मिस्टेक्स के बारे में समझना है और इन आठ मिस्टेक्स को अवॉइड करना है। हमें कोशिश करनी है इन आठ में से आठ मिस्टेक्स को अवॉइड करें। एक दो हो जाए, कभी-कभी हो जाए चलता है, लेकिन पूरी कोशिश करेंगे इन आठ मिस्टेक्स को फुल फ्लेजेड तरीके से अवॉइड करने की। और अगर मेरी बात आपने मान ली बाबू मोशाय, अगर तुमने ये आठ मिस्टेक्स अवॉइड कर ली तो ये मेरी गारंटी है आप अगले कुछ महीनों के अंदर ही अपने अंदर एक अलग सा ट्रांसफॉर्मेशन देखोगे, आप अपने अंदर एक अलग सी कैपेसिटी डेवलप होते हुए देखोगे, आपका स्कोर इंप्रूव होने लगेगा और आपको लगेगा कि यार नीट जहां पर मेरा लगभग सौ स्कोर आ रहा था, अस्सी स्कोर आ रहा था, एक सौ बीस स्कोर आ रहा था, आपका स्कोर पांच सौ, साढ़े पांच सौ, छह 600, 650 तक पहुंच जाएगा। लेकिन मेहनत करनी पड़ेगी, डिटर्मिनेशन के साथ काम करना पड़ेगा। आपको आज इस वीडियो को आगे देखने से पहले खुद से यह प्रॉमिस करना रहेगा कि मृत्युंजय सर ने आकर इस चैनल पर जो हम लोगों को आठ मिस्टेक्स बताई है, इनमें से हम कितनी मिस्टेक्स कर रहे हैं और इन मिस्टेक्स को हम लोग आज से सुधारेंगे। जरूरी नहीं कि आप ये आठ की आठ मिस्टेक्स कर रहे हो, लेकिन जो मिस्टेक्स हो रही हैं उन्हें हमने को सुधारना है। तो गाइस मिस्टेक नंबर वन जो आप लोग मोस्टली कर देते हो, नोट्स। अब सर ये नोट्स क्या है? बेटा नोट्स बनाना मिस्टेक्स नहीं है, लेकिन नोट्स बनाने के लिए आप अपना सारा का सारा टाइम अगर आप सिर्फ नोट्स बनाने में कंज्यूम कर देते हो तो आप टाइम वेस्ट कर रहे हो। यानी नोट्स बनाओ, लेकिन नोट्स कैसे बनाने? एकदम शॉर्ट से नोट्स बनाने हैं, छोटे छोटे नोट्स बनाने हैं, फ्लैश कार्ड टाइप के बनाने हैं, फॉर्मूला शीट बनानी है। बहुत सारे बच्चों को मैंने देखा है कि वो जब वो नोट्स बनाने बैठते हैं तो सुंदर सा रजिस्टर खरीदते हैं, फिर एक एनसीईआरटी ले लेते हैं, फिर एक कोई रिफ्रेशर ले लेते हैं, फिर किसी टॉपर के नोट्स ले लेते हैं या कोचिंग का मटेरियल ले लेते हैं और फिर डेफिनेशन पढ़ते हैं। अच्छा अच्छा अच्छा, डेफिनेशन एनसीईआरटी के पढ़ ली, फिर वैसी की वैसी डेफिनेशन अपने नोट्स में लिखना शुरू कर देते हैं। ठीक है चलो तुमने डेफिनेशन लिख ली, फिर the following parts of this digestive system, फिर वो चार पॉइंट बना के लिखेंगे सुंदर सुंदर डायग्राम में। बेटा हमें क्लरिकल काम नहीं करना है, हमें नोट्स बनाने में टाइम वेस्ट नहीं करना है, हमें शॉर्ट एंड स्वीट नोट बनाने हैं। हमें पता होना चाहिए कि कुछ चीजें जो केवल एनसीईआरटी में आप अपने येलो और या पिंक कलर के हाईलाइटर से मार्क कर सकते हो, उसे वही मार्क करके छोड़ दो और अपने नोट्स में चाहो तो लिख लो कि डेफिनेशन रेफर एनसीईआरटी, काम खत्म। ऐसी चीजें नोट्स में लिखो जब रिवीजन करते वक्त हम लोगों को मदद करें। मैं बता रहा हूं ये वाली मिस्टेक तो बहुत सारे लोगों को ले बैठती है, क्योंकि अगर तुम नोट्स बनाने में अपना सारा का सारा टाइम कंज्यूम कर दोगे तो मेरे गुलजारी लालो तुम लोग प्रैक्टिस कब करोगे, तुम लोग क्वेश्चन कब सॉल्व करोगे, तुम लोग सेल्फ स्टडी कब करोगे? क्योंकि आप कोचिंग पढ़ के आ गए, आप स्कूल से पढ़ के आ गए, अगर आप ड्रॉपर हो तो भी आप क्लास अटेंड करके आ गए और वहां के आके घर आके नोट्स बना रहे हो, क्या सेंस बनता है इस बात का? नोट्स कोचिंग में बन गए तो उसको बनने दो, नहीं हो रहे किसी टॉपर के लेके फोटोकॉपी करा लो, किसी टीचर के नोट डाउनलोड कर लो, खुद टाइम वेस्ट मत करो, केवल शॉर्ट एंड स्वीट नोट बनाओ, कम कम होना चाहिए, ज्यादा ज्यादा नहीं। दूसरी चीज, रिवीजन नहीं करना। आप रिवीजन को कई बार अवॉइड कर देते हैं, लेकिन क्या यह बात आप जानते हो कि एक नीट टॉपर हमेशा डेली रिवीजन करता है। हमें डेली रिवीजन करना है। हम आज जो पढ़े हैं, आज हमने जो किया है, रात को सोने के पहले एक बार पूरा उसको रिवाइज करना है। इनफैक्ट रिवीजन डेली होता है, एक रिवीजन वीकली होता है और एक रिवीजन मंथली होता है। कि आज मैंने क्या पढ़ा वो आज रिवाइज किया, कल मैंने जो करा कल रिवाइज किया, ऐसे करते करते सात दिन का मैंने रेगुलर रिवीजन कर दिया। फिर उस सात दिन के रिवीजन को एक साथ हमें संडे के दिन बैठ के करना होता है। फिर अगले हफ्ते का करके ऐसे फिर हमको मंथली एक दिन निकालना होता है। पूरे मंथ में मैंने क्या क्या किया, डे वन से डे थर्टी तक का रिवीजन करना पड़ता है। हमें फिजिक्स में फॉर्मूले देखने पड़ते हैं, हमें फिजिक्स में कर्व देखने पड़ते हैं, हमें बायोलॉजी में डायग्राम, उनकी लेबलिंग और इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट चीजें देखनी होती है, इंपॉर्टेंट नाम पढ़ने होते हैं। केमिस्ट्री में फॉर्मूले, रिएक्शंस और पीरियोडिक टेबल और ट्रेंड्स, बहुत सारी चीजें होती है जो रेगुलर रिवीजन मांगती है। हाँ, मैं मान रहा हूं कुछ चीजें ऐसी होती वन टाइम क्या काम खत्म। फॉर एग्जाम्पल केमिस्ट्री का सोल्यूशन चैप्टर, गिनती के चार छह फॉर्मूले हैं, कर लिए, एक बार पढ़ लिया, काम खत्म। ऐसे चैप्टर जो बहुत इजी लगते हैं तुमको, उसका रिवीजन मत करो। लेकिन बेटा थर्मोडायनेमिक्स, इक्विलिब्रियम, ये ऐसे चैप्टर है जो रिवीजन मांगेंगे, डेली रिवीजन मांगेंगे। तो आप लोगों को रिवीजन को तीन स्लॉट्स में डिवाइड करना है, daily, weekly and monthly, and इसे प्रेफरेबली करना है, बिल्कुल करना है, पूरी जान लगाकर रिवीजन को रोज और रोज करना है। उसके अलावा गाइस एनसीईआरटी को अगर आप लोग नेग्लेक्ट कर देते हो तो ये आपकी सबसे बड़ी मिस्टेक होती है। बिल्कुल एनसीईआरटी को नेग्लेक्ट नहीं करना है, स्पेशली अगर आपने बायोलॉजी की एनसीईआरटी को नेग्लेक्ट करके किसी और रिफ्रेशर से, किसी और मटेरियल से अगर आपने बायोलॉजी पढ़ना शुरू कर दी, मैं कह रहा हूं उसके बायोलॉजी का लेवल देख के दिमाग तुम्हारा खराब हो जाएगा, बाल तुम्हारे झड़ जाएंगे और तुम लोग डिप्रेस्ड हो जाओगे। क्योंकि बायोलॉजी ही वो चैप्टर है जो एक NEET Aspirant प्यार करता है उस चैप्टर से, उसको उस पर्टिकुलर सब्जेक्ट से प्यार होता है, उसको वो सब्जेक्ट बहुत पसंद होता है, तभी तो वो नीट लेता है, तभी तो बायोलॉजी को ऑप्ट करके नीट में अपना करियर बनाना चाहता है, डॉक्टर बनना चाहता है। भाई तुम फिजिक्स को प्यार करते हो तो फिजिक्स को प्यार करोगे तो नीट करने थोड़ी आओगे। ये तो तुम्हारे को फालतू तुम्हारे सर पे बोझा ढो दिया जाता है कि भाई तू बायोलॉजी ले रहा है तो फिजिक्स केमिस्ट्री दहेज में आएंगे, भाई इनको साथ में ले जा। तो ये आप लोगों को ध्यान रखना है कि बायोलॉजी की एनसीईआरटी को तो बिल्कुल नेग्लेक्ट नहीं करना है। बायोलॉजी की एनसीईआरटी को नेग्लेक्ट ना करने के अलावा कुछ बच्चे एनसीईआरटी पढ़ते हैं, लाइन लगा लगा के पढ़ते हैं, लेकिन वो एनसीईआरटी के अंदर टेबल्स, एनसीईआरटी के अंदर के इंटेक्स्ट क्वेश्चन, एनसीईआरटी के एग्जाम्पल्स और एनसीईआरटी के अंदर की जो इंफॉर्मेशन दे रखी होती है कुछ कुछ बॉक्स के अंदर, जैसे पर्टिकुलर आप क्लास इलेवेंथ का स्ट्रक्चर ऑफ एटम नाम का चैप्टर उठाना, उसमें केमिस्ट्री के अंदर एक पिंक बॉक्स के अंदर आर ए मिलिकन के ऑयल ड्रॉप एक्सपेरिमेंट के बारे में अलग से दिया है। नॉर्मल बच्चा उस बॉक्स को अवॉइड कर देता है। सॉल्यूशन चैप्टर के अंदर जब आप देखोगे तो एक टेबल बनी हुई है जिसके अंदर आप लोगों को अलग-अलग सॉल्यूशन, सॉल्वेंट का अलग-अलग टेम्परेचर पर के एफ का वैल्यू दे रखा है। तो वो के एफ की वैल्यू का टेम्परेचर के साथ में क्या रिलेशनशिप है वो वैल्यूज देखकर समझ में आता है। लेकिन अगर आप पूरी एनसीईआरटी पढ़ लोगे तो आप लोगों को के एफ का टेम्परेचर के साथ में क्या रिलेशन है, टेम्परेचर बढ़ाने पर के एफ घटेगा, ये कहीं नहीं दिया है, कोई थियोरेटिकल स्टेटमेंट नहीं है, लेकिन टेबल के अंदर दिया है। तो हम लोग एनसीईआरटी को इस तरीके से नहीं पढ़ते। एनसीईआरटी पढ़ने का नजरिया हमारा क्या है कि बोझ है इसको ढो लो, जल्दी जल्दी एनसीईआरटी पढ़ लेता हूं फिर कल सुबह पनवेल निकलना है। ये नहीं करना है हमको। हमको एनसीईआरटी को फुल फ्लेजेड तरीके से हर चीज को ध्यान में रख के पढ़ना है। हमें हर साइंटिस्ट के बारे में पढ़ना है। जेनेटिक्स में मेंडल के बारे में दे रखा होता है, मेंडल ने पी पर एक्सपेरिमेंट किया था, तो क्यों किया था, कैसे किया था, वो सारी बातें आपको दे, को, दे, मतलब देखने को मिलेगी। तो एनसीईआरटी को बिल्कुल अवॉइड नहीं करेंगे। नेक्स्ट इज प्रोक्रास्टिनेशन। मैं तो कल से कर लूंगा, सर का वीडियो आज देख लिया, जोश आ गया, कल सुबह उठे, अरे यार आज थोड़ा मजा नहीं आ रहा है, थोड़ा आलसी आलसी लग रहा है, कल से करूंगा। या खुली आंखों से सपने देखते हो, हाँ हाँ सर ने बोल दिया बस मैं टेबल बना लूंगा और मैं स्केड्यूल बना लूंगा और आज सुबह बस फिजिक्स सबसे पहले निपटाऊंगा, फिर दोपहर में केमिस्ट्री, रात में बायोलॉजी और सोने के पहले रिवीजन करके काम खत्म करूंगा। पता चला इंडिया और इंग्लैंड का मैच देखने बैठ गए, पूरा संडे तो इंडिया इंग्लैंड के मैच में निकल गया। अब तू रिवीजन करेगा मेरे बच्चे कि तू नोट्स बनाएगा मेरे बच्चे, कि तू कोचिंग का पढ़ेगा मेरे बच्चे, या खुद की सेल्फ स्टडी करेगा? मन ही नहीं लगा। एक एक दिन हमारे लिए काउंट होगा। वक्त आ गया है अंडरग्राउंड होने का। इंडिया वर्ल्ड कप जीत रही है, बहुत बढ़िया। इंडिया वर्ल्ड कप हार रही है, कोई बात नहीं। एक छह महीने के लिए अपने अंदर से इन सब चीजों का फैसिनेशन हटा दो।
कोई जीते कोई हारे, तुम्हें कोई मतलब नहीं होना चाहिए। लेकिन बेटा अगर ये छह महीने वेस्ट कर दिए तो शायद तुम एक अच्छे डॉक्टर बन सकते थे, लेकिन वो मिस आउट कर जाओगे। तो इसीलिए प्रोक्रेस्टिनेशन बिल्कुल नहीं करना है। कल से करूंगा, परसों से करूंगा, पंद्रह तारीख से शुरू करूंगा, दस तारीख से शुरू करूंगा, नहीं, दीपावली बाद जगूंगा, नहीं। हमें कल से ही मेहनत करना शुरू करनी है। हमें रिवीजन को टाइम देना है, सेल्फ स्टडी को टाइम देना है। आज का बनाया हुआ टारगेट आज पूरा करना है, किसी भी कीमत पर आज का टारगेट आज पूरा करेंगे तभी कल का टारगेट कल पूरा कर पाएंगे, वरना आज का भी लोड कल पे बढ़ जाएगा। ऐसे तो तुम्हारे बैकलॉग्स बढ़ने लग जाएंगे। तो बैकलॉग्स बिल्कुल नहीं होने देना है, प्रोक्रेस्टिनेशन को हमें अवॉइड करना है। नेक्स्ट जो चीज हमें अवॉइड करनी है कि भैया लड़ाई करने के लिए मैदान में तो उतर गए, लेकिन हमारा दुश्मन कौन है यही नहीं पता। अभी आपने देखा ना, नीदरलैंड्स ने साउथ अफ्रीका जैसी स्ट्रांग टीम को हरा दिया, अफगानिस्तान ने पाकिस्तान को हरा दिया। क्यों? क्योंकि इन्हें पाकिस्तान के हर प्लेयर की, जिसको बोलना चाहिए मजबूती और कमी के बारे में पहले ही पता है। ये प्लेयर जब मैच खेलने उतरते हैं तो मैच खेलने से पहले अपने अपोनेंट के सारे रिकॉर्डेड मैचेस ध्यान से देखते हैं। बॉलर देखता है कि बाबर आजम को अगर मैं बाउंसर मारूंगा तो वो ऐसे हुक करेगा और बाउंड्री पे कैच पकड़ा देगा, क्योंकि उसको बाउंसर खेलते नहीं आती। बात समझ में आ रही है? तो हमें पता होना चाहिए कि हमारा एनिमी, हमारे सामने जो अपोनेंट है वो कौन है। हमारा ओपोनेंट आज NEET है। NEET से प्यार मत करो, इससे नफरत करो, इसे दुश्मन की निगाह से देखो कि ये कैसे क्वेश्चन लेकर आएगा। तो हमारा एक्चुअल सिलेबस क्या है पता चला। हम लोगों को केमिस्ट्री के अंदर सॉल्यूशन चैप्टर बहुत पसंद आया, लगे तीन दिन तक सॉल्यूशन के क्वेश्चन बन रहे हैं तो सॉल्यूशन के डेढ़ सौ क्वेश्चन लगा दिए। लेकिन भाई वो सॉल्यूशन चैप्टर अगर केवल चार नंबर का है, वही थर्मोडायनेमिक्स से बारह नंबर के क्वेश्चन आ रहे हैं, तो ज्यादा मेहनत थर्मो को देनी पड़ेगी। जेनेटिक्स बोर लग रहा है, लेकिन भाई जेनेटिक्स से सवाल आ रहे हैं तो जेनेटिक्स को ज्यादा देखना पड़ेगा। डाइजेस्टिव सिस्टम पूरी एनाटॉमी से मिलाकर अगर मान लो बीस नंबर के क्वेश्चन आ रहे हैं और उधर जेनेटिक्स और वो पूरे पोर्शन से मान लो चौबीस नंबर के क्वेश्चन आ रहे हैं, तो दोनों को लगभग इक्विवेलेंट हमें ट्रीट करना पड़ेगा। हम केवल डाइजेशन पढ़ के ये सोचते कि डॉक्टर बन गए, हमको सब मालूम पड़ गया बॉडी के बारे में, नहीं, ये नहीं करना है। ये मोस्टली NEET Aspirant गलती करते हैं कि बायोलॉजी में केवल ह्यूमन फिजियोलॉजी पढ़ के शेकी बगाड़ते दोस्तों के सामने कि तेरे पास में ये है क्या, मेरे पास में ये है, देख बॉडी में जाके ऐसा होता है, देख लंग्स ऐसे काम करते हैं, देख एसपीओ2 ये होता है। नहीं, हवाबाजी नहीं करनी है। प्लांट फिजियोलॉजी को भी उतना पढ़ना है, बायोटेक्नोलॉजी को भी उतना पढ़ना है। हर चीज को उसके मार्क्स के हिसाब से, उसके वेटेज के हिसाब से हमें काम करना है।
आ रही है बात समझ में? तो सिलेबस और उसका मार्क्स एनालिसिस करने के बाद फिर आप लोग डिसाइड करो कि कौन से चैप्टर को कितना टाइम देना है। आपको जो ज्यादा मार्क्स वाला चैप्टर अगर इजी लग रहा है तो उसको फटाफट फटाफट पढ़ लो और उसका डेली रिवीजन करते रहो, हल्का हल्का टाइम देके उसके क्वेश्चंस लगा लो, तो वहां पर तुम स्ट्रांग फील करोगे। मान लो कोई ऐसा चैप्टर है जो तुमको बहुत बोरिंग लगता है, बहुत टफ लगता है और वो आ भी चार नंबर करा है, छोड़ दो साले को, लास्ट में देखेंगे। पहले ज्यादा मार्क्स बटोरने की कोशिश करो। तो हमेशा सिलेबस और उसके बारे में क्या मार्क्स का एनालिसिस वो बताना चाहिए। देखो गोइंग फॉर हंड्रेड परसेंट, जो टॉपिक आपको इजी लगता है उसको हंड्रेड परसेंट करने के लिए आप क्या करते हो, आपका most of the time consume कर देते हो। मोस्ट ऑफ द टाइम आप एक इजी चीज को हंड्रेड परसेंट अचीव करने में लगा देते हो। वहीं पर आप लोगों को जो चीज टफ लगती है वो करने के लिए आपके पास टाइम ही नहीं बचता है। लास्ट में आप बोलते हो छोड़ यार ये तो वैसे मेरे से बनता नहीं था इसलिए मैं इसको अवॉइड कर दूं। लेकिन कहीं वो टफ वाला जो टॉपिक है वो ज्यादा मार्क्स का तो नहीं है, ये तो आपने देखा ही नहीं। उससे पिछले दस सालों में NEET में कितने क्वेश्चन आए हैं आपने वो एनालाइज ही नहीं करा। आप पीवाईक्यूज देखें, आपको समझ में आएगा पीवाईक्यूज देख के कि क्या हो रहा है, कैसे हो रहा है, किस लिए हो रहा है। तो ये सारी बातें आपको ध्यान रखनी पड़ेगी। डोंट गो फॉर हंड्रेड परसेंट. तुमको सात सौ बीस में से सात सौ बीस लाने का कह कौन रहा है भाई? साढ़े छह सौ में भी तो गवर्नमेंट कॉलेज मिल जाते होंगे भाई, कोई तो होगा जो तुमको छह सौ पचास में भी दे देगा कॉलेज। कहीं कहीं लोगों के तो सात सौ में भी कॉलेज मिल जाते हैं, सात सौ बीस में से छह सौ में कॉलेज मिल रहा है। तो तुम देखो, स्मार्टली गेम खेलो, वो टॉपिक पढ़ो जो ज्यादा नंबर के हैं। डोंट गो फॉर हंड्रेड परसेंट. हंड्रेड परसेंट लाने में ये वाली गड़बड़ होती है, कई चीजों के लिए टाइम नहीं बचता और कई चीजों को तुम ज्यादा टाइम दे देते हो। लेकिन क्या होगा, मार्क्स तो वही चार नंबर का आएगा चैप्टर, और तुमने उसको दे दिया तुम्हारे जीवन के दस दिन रगड़ दिया उस चैप्टर को, जबकि वो दो दिन में भी हो सकता था, आठ दिन तुम कोई और चैप्टर कर सकते थे। तो स्मार्टली करना पड़ेगी हमको ये चीज। मॉक टेस्ट, बहुत सारे बच्चे सोचते हैं कि हम एक पर्टिकुलर कोचिंग पर पढ़ रहे हैं वहीं के टेस्ट करना चाहिए। नहीं, हम लोगों को कम से कम दो से मिनिमम एक तो होना ही चाहिए, हमको दो मिनिमम अलग-अलग इंस्टीट्यूट के मॉक टेस्ट देने चाहिए। मॉक टेस्ट जितने ज्यादा दोगे तुम्हें उतना ज्यादा पता चलेगा कि यार किस टाइप के क्वेश्चन आ रहे हैं और मैं कहां स्टैंड कर रहा हूं। आज अगर मैं NEET देने जाऊंगा तो मेरी मार्केट में क्या वैल्यू है, मेरे सात सौ बीस में से कितने नंबर आ रहे हैं, और जितने ज्यादा मॉक टेस्ट दोगे तुम उतना ज्यादा खुद को इवैल्यूएट कर पाओगे, खुद का एनालिसिस कर पाओगे कि यार जब मैं टेस्ट देने बैठ रहा हूं तो मेरे से कहां मिस्टेक हो रही है। देखो एक बहुत जनरल सी बात बताता हूं, केमिस्ट्री के अंदर इलेक्ट्रोकेमिस्ट्री, रेडॉक्स रिएक्शन और मोल कॉन्सेप्ट के अंदर वो इक्विवेलेंट वाला कॉन्सेप्ट सब लिंक्ड है। जब आप स्टोइशियोमेट्री करने बैठोगे तब आपको पता है कि इसके अंदर एन फैक्टर लगेगा। जब आप इलेक्ट्रोकेमिस्ट्री पढ़ने बैठोगे तो आपको पता है कि इसके अंदर इलेक्ट्रोकेमिस्ट्री की अप्रोच लगेगी। जब आप रेडॉक्स रिएक्शन करने बैठोगे तो आपको पता है इसके अंदर रेडॉक्स की अप्रोच लगेगी। लेकिन जब आप एग्जाम देने बैठोगे तब आप ये जज ही नहीं कर पाओगे कि ये क्वेश्चन स्टोइशियोमेट्री की मदद से फराडे लॉ लगाने के लिए तो नहीं इस्तेमाल हो रहा है, वहां पर अप्रोच कैसी बिठानी है वो थोड़ी समझ में आएगा। अभी तो आपने एक चैप्टर खोला कि चलो मैंने चैप्टर खोला और मैं स्ट्रक्चर ऑफ एटम के क्वेश्चन कर रहा हूं, तो आपको मालूम है कि स्ट्रक्चर ऑफ एटम के अंदर प्लैंक्स कांस्टेंट वाला कॉन्सेप्ट लग जाएगा, डी ब्रोगली लग जाएगा, ये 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 लग जाएगा। आप वो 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 टॉपिक वाइज लगा देते हो, इनफैक्ट उसके अंदर भी टॉपिक वाइज चलते हो कि मैं वेवलेंथ से क्वेश्चन कर रहा हूं तो इसमें तो वेवलेंथ का C is equal to lambda mu वाला कॉन्सेप्ट लगेगा। फिर ये वाला मैं प्लैंक्स क्वांटम थ्योरी वाला करूं तो E is equal to H C by lambda वाला लग जाएगा। तो आप वही कॉन्सेप्ट पर सोचोगे। लेकिन भाई साहब जब तुम एग्जाम देने बैठोगे और जब स्ट्रक्चर ऑफ एटम से इतने सारे टॉपिक में से एक क्वेश्चन आएगा, तब वो क्वेश्चन कौन सी अप्रोच से सॉल्व होगा, कौन से कॉन्सेप्ट से सॉल्व होगा, वो तुम्हें थोड़ी पता है। वो पता है क्या सर? वो तो पता ही नहीं हमको। तो वो प्रैक्टिस कहां से आएगी? वो कोई हमको भगवान आके थोड़ी बताएंगे, वो हमें मॉक टेस्ट से पता चलेगा। जितने ज्यादा टेस्ट दोगे उतना ज्यादा उस एग्जाम के एनवायरमेंट को समझ पाओगे, अपने दिमाग को फ्री कर पाओगे, अपनी अप्रोच लगा पाओगे। तो मॉक टेस्ट बहुत ज्यादा जरूरी है। देन गाइस, आप लोग अपनी टू डू लिस्ट नहीं बनाते। You should make a to do list. और ये जो अपनी टू डू लिस्ट है ये भी कैसी रहेगी? एक टू डू लिस्ट अपनी डेली रहेगी कि आज मेरे को पर्टिकुलर ये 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 चीज करना है फिजिक्स केमिस्ट्री बायो में। एक आप लोग बनाएंगे वीकली कि इस वीक में मैं टेक्निकली यहां तक पहुंच जाऊंगा, और एक टू डू लिस्ट आपके पास में एक मंथली होगी कि नवंबर मंथ में मैं केमिस्ट्री के ये पर्टिकुलर ऑर्गेनिक केमिस्ट्री में halo alkane, halo arene, aldehyde, ketone, carboxylic acid, alcohol, phenol, ether और अमाइंस कर लूंगा। ये आपका मंथली टारगेट हो गया। फिर इसको वीकली में डिवाइड कर लो कि अल्डिहाइड, कीटोन्स, कार्बोक्सिलिक एसिड बड़ा है तो इसके लिए दो हफ्ते ले लूंगा, अमाइंस, अल्कोहल छोटा है इसको एक हफ्ते में कर लूंगा, हेलो अल्केन को एक हफ्ते में कर लूंगा, और फिर उसको डेली में तोड़ दो कि पहले दो दिन में एनसीईआरटी पढ़ के ये कंप्लीट कर लूंगा, फिर एक दिन में सारी रिएक्शंस को दूंगा, एक दिन में सारे डिस्टिंग्विश टेस्ट को दूंगा, और आखिरी के दो दिन में मैं क्वेश्चंस लगाऊंगा। तो इस तरीके से आपको डेली, वीकली और मंथली टू डू लिस्ट लगानी है। अगर आप लोगों ने ये सारे पॉइंट्स फॉलो कर लिए, अगर आप लोग ये सारी मिस्टेक्स करते थे और अगर आपको रियलाइज हुआ कि यार सर ने जो आठ मिस्टेक्स बताई है इसमें से कुछ मिस्टेक्स मैं करता हूं, और कुछ मिस्टेक्स मैं नहीं करता हूं। तो जो मिस्टेक्स आप नहीं करते हो उसके लिए कॉशियस हो जाओ, कॉन्शियस हो जाओ, सोच लो कि भैया अब ये मिस्टेक होनी नहीं चाहिए, और जो मिस्टेक करते हो उसको सॉल्व करने की कोशिश करो, उसको ओवरकम करने की कोशिश करो। अपने पास में दीवार पर ये आठ मिस्टेक्स लिख लो कि अब अगली बार मैं ये मिस्टेक नहीं करूंगा। और धीरे धीरे आप इस चीज पर जब वर्क करोगे तो आज से 180 दिन बाद जब आप लोग NEET preparation देने वाले रहोगे तो मॉक टेस्ट में आपके 720 में जब 650, 660, 610, 700 तक का कभी स्कोर आ जाएगा, तब आप सोचोगे कि यार छह महीने पहले जो मैंने वीडियो देखा था वो इस तरीके से मेरी मदद कर रहा है। तो ये मेरी गारंटी है, ये आठ मिस्टेक्स मैंने अपने टीचिंग करियर में बहुत सारे लोगों को करते हुए देखा है। एज अ स्टूडेंट मैं भी ये गलती करता था। तो ये आठ गलतियां कोई आज मैंने निकाली नहीं है, ये मेरे पास्ट एक्सपीरियंस और मेरे खुद के स्टूडेंट लाइफ के एक्सपीरियंस को मिलाकर निकाली है। तो कहीं ना कहीं ये गलतियां आप भी कर रहे होगे, और अगर नहीं कर रहे हो तो बस बेटा पढ़ो, दबा के पढ़ो, खूब अच्छे तरीके से पढ़ो, NEET हम लोग क्रैक करेंगे। तो मिलता हूं अब आप लोगों से अगले वीडियो में। Thank you so much and all the best. Keep studying, keep rocking, and अपनी NEET preparation में कहीं भी कोई भी तकलीफ आ रही हो तो मैं यहां पर उसको इजी बनाने के लिए बैठा हूं। बस कमेंट सेक्शन में अपनी प्रॉब्लम लिख देना इस वीडियो के, मैं उस वीडियो के कमेंट सेक्शन को देखूंगा, तुम्हारी प्रॉब्लम्स पढ़ूंगा एंड गारंटी पूरी कोशिश करूंगा उस पर भी वीडियो बनाने की। तो मिलता हूं आपसे अगले वीडियो में। इस वीडियो को जितना ज्यादा हो सके अपने दोस्तों के साथ शेयर करो, अपने दोस्तों को भी इन मिस्टेक्स के बारे में बताओ, एंड चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब जरूर मार लेना। तब तक मिलता हूं आपसे अगले वीडियो में। Bye bye.